हेलो गाइस, technical_knowlege में आपका स्वागत है। आज की जो अपडेट है वो SAIL steel authority of India limited Bhilai इस्पात संयंत्र की तरफ से है। इसमें ग्रेजुएट एवं टेक्नीशियन अप्रेंटिसशिप की Recruitment निकल के आई हुई है, जिसमें कि diploma डिग्री वाले अप्लाई कर सकते हैं। तो इस वीडियो में जानेंगे क्या होने वाला सिलेक्शन प्रोसेस, आपको अप्लाई कैसे करना है। टोटल नंबर वैकेंसी के बारे में बात करें तो 120 नंबर वैकेंसी मिलने वाली है, जिसमें कि 60 ग्रेजुएट इंजीनियर अप्रेंटिसशिप है और 60 टेक्नीशियन अप्रेंटिसशिप है। ग्रेजुएट इंजीनियर की पोस्ट के बारे में बात करते हैं तो मैकेनिकल की 10 नंबर वैकेंसी है, इलेक्ट्रिकल की 10 नंबर वैकेंसी है, माइनिंग की 15 नंबर वैकेंसी है, मेटलर्जी की 25 सीटें रखी गई हैं। उसके बाद diploma इंजीनियरिंग वालों के लिए मेटलर्जी की 20 सीटें हैं, सिविल की 10 हैं, सी एस आई टी वालों के लिए 10 हैं और माइनिंग वालों के लिए 20 हैं। diploma वालों में इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल की सीट नहीं रखी गई हैं। इसका जो ऑनलाइन अप्लाई का लास्ट डेट रखा गया 19 फरवरी 2023 रखा गया है। और एक बात यहाँ पे रखा गया है कि जो भी कैंडिडेट छत्तीसगढ़ राज्य के उम्मीदवार हैं, छत्तीसगढ़ मूल निवासी प्रमाण पत्र जिनके पास है, तो उनको प्राथमिकता दी जाएगी। परंतु यदि निर्धारित सीटों का कोटा चयन प्रक्रिया के दौरान नहीं भरा जा सकता तो अन्य राज्यों के उम्मीदवार के आवेदनों का विचार किया जाएगा। इसमें आपको कोई भी एप्लीकेशन फ़ीस नहीं है। तो जो भी कैंडिडेट अप्रेंटिसशिप करना चाहते हैं steel authority of India limited से, क्योंकि कभी Recruitment इसमें निकल के आती है आईटीआई में अप्रेंटिसशिप बेस पर, तो जो भी कैंडिडेट अप्रेंटिसशिप किए होते हैं इंटीग्रेटेड स्टील प्लांट से, केवल उन्हीं को ये मौका मिलता है। एलिजिबिलिटी के बारे में बात करते हैं तो student who have passed out from government या private institute are eligible to apply, यानी कि आपने diploma गवर्नमेंट या प्राइवेट कॉलेज से किया अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन the gap between date of passing of the qualifying exam and the date of engagement as apprentice shall not exceed 3 years, यानी कि 3 साल से ज़्यादा आपका गैप नहीं होना चाहिए diploma पास आउट और अप्रेंटिसशिप अप्लाई की। Scan copy of the following documents shall be upload on the portal address. इसका एड्रेस हमारे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा अप्लाई ऑनलाइन का। तो आपको क्या क्या चीज़ें इसमें अपलोड करना है, ये सारी चीज़ें मेंशन है, तो पीडीएफ में आप अच्छे से देख लीजिएगा। अब उसके बाद जो आपकी मेन चीज़ है कि संलग्नता हेतु वरीयता इस प्रकार होगी, आपकी वरीयता किस प्रकार रखी जाएगी। Preference government institute pass out को ऊपर रखा जाएगा, प्राइवेट इंस्टीट्यूट पास आउट को नीचे रखा जाएगा, यानी कि preference government institute pass out वालों को मिलने वाला है। Selection process would be on merit basis, आपके परसेंटेज के बेस पर होगा। Management has right to post any candidate either at plant अथवा माइंस लोकेशन। प्लांट में या माइंस लोकेशन दोनों जगह में से किसी में भी आपको वहाँ पर सिलेक्शन दे सकते हैं। जो आपकी सैलरी है ग्रेजुएट इंजीनियर अप्रेंटिसशिप एवं टेक्नीशियन अप्रेंटिसशिप की जो छात्रवृत्ति स्टाइपेंड के रूप में मिलता है वो बोर्ड द्वारा बी ओ ए टी द्वारा समय समय पर किया जाता है, देय होगा। तो उसी आधार पर जो उनका दिया हुआ है बोर्ड के आधार पर, उसी आधार पर आपको स्टाइपेंड दिया जाएगा। चयनित उम्मीदवारों को उनके द्वारा आवेदन पत्र में दिए गए ईमेल आईडी या बोर्ड पोर्टल पर सूचित किया जाएगा, जिसके अनुसार उम्मीदवार निर्धारित समय एवं स्थल पर उपस्थित होंगे।
तो जिन भी कैंडिडेट का फाइनल सिलेक्शन होगा तो selected candidate shall have to report at the training centre within two weeks. आपको दो दो वीक के अंदर आपको रिसीव ऑफर लेटर करके वहाँ पर जो भी लोकेशन दी है वहाँ पर आपको पहुँचना होगा, नहीं फिर आपका कैंसिल कर दिया जाएगा सिलेक्शन प्रोसेस। सो गाइस, एक अपडेट देनी थी। वीडियो पसंद आ रहा है वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों को शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो पर, तब तक के लिए नमस्कार।